wizard एक ऐसा व्यक्ति है जो जादू या टोना टोटका में निपुण होता है। उन्हें आमतौर पर एक बुजुर्ग व्यक्ति के रूप में चित्रित किया जाता है जिसकी लंबी दाढ़ी होती है, वह एक रोब और नोकदार टोपी पहनता है और एक छड़ी या छड़ी लेकर चलता है। शब्द wizard मिडिल English शब्द wizard से आया है जिसका अर्थ है बुद्धिमान व्यक्ति या दार्शनिक। कल्पना साहित्य और लोकप्रिय संस्कृति में जादूगरों को शक्तिशाली प्राणियों के रूप में चित्रित किया जाता है जिनमें जादू करने, जादुई कारनामे करने और अलौकिक शक्तियों का प्रयोग करने की क्षमता होती है। उन्हें आमतौर पर बुद्धिमत्ता, ज्ञान और रहस्यमय कलाओं के ज्ञान से जोड़ा जाता है। उदाहरण के लिए जे के रॉलिंग की प्रसिद्ध पुस्तक श्रृंखला हैरी पॉटर में प्रमुख पात्र हैरी पॉटर एक युवा जादूगर प्रशिक्षु है जो Hogwarts school of witchcraft and wizardry में जाता है, जहां वह जादू करना, कवच बनाना और अंधकार जादू से बचाव करना सीखता है। अन्य प्रसिद्ध जादूगर गैंडाल्फ जे आर आर टॉल्किन के the Lord of the Rings से और मर्लिन आर्थुरियन किंवदंतियों से हैं, जबकि जादूगर काल्पनिक पात्र हैं। एक बुद्धिमान और शक्तिशाली व्यक्ति की अवधारणा जिसमें रहस्यमय क्षमताएं हैं, विभिन्न संस्कृतियों और पौराणिक कथाओं में मौजूद रही है, जो मानव जाति की अलौकिक और अज्ञात को समझने की इच्छा को दर्शाती है। और एक चीज मेरे भाइयों और बहनों, वर्ड मीनिंग जानने से आपका वोकैब अच्छा होगा, पर आप अंग्रेजी नहीं सीख पाओगे, क्योंकि मैंने खुद यह अनुभव किया है। जिस तरीके से मैंने अंग्रेजी सीखा है और आज मैं अच्छी अंग्रेजी बोलता हूं, उस ज्ञान और अनुभव को मैंने एक कोर्स के रूप में बनाया है जिसे आप डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं। साथ में study materials भी हैं और थर्टी दिनों की मनी बैक गारंटी भी है। अगर आपको पसंद ना आए तो आपका पैसा रिफंड कर दिया जाएगा।